Hello friends, good morning all of you. मैं हूं अविनाश कुमार। आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे और आप सभी का प्रिपरेशन भी अच्छे से चल रहे होंगे। इस वीडियो में bihar SSC 4TH CGL को लेकर बात करेंगे। दो अपडेट निकल कर आ रही है, एक नंबर ऑफ वैकेंसीज क्लियर निकल कर आ रहे हैं कि कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज रहेंगे, और साथ में इसके एडवर्टाइजमेंट के ऊपर बात करेंगे कि एडवर्टाइजमेंट हमें कब तक मिल जाएंगे। चैनल पर आप नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। इसको लेकर bihar SSC 4TH CGL को लेकर लगातार मैसेज आ रहे थे, कुछ लोगों ने पर्सनली कॉल भी किए थे कि फोर्थ सीजीएल के विज्ञापन हमें कब तक मिलेंगे। तो उन सभी से, क्योंकि यहाँ पर इनके जो भी रजन रहा हो, थर्ड सीजीएल में जगह नहीं बना पाए और हाल ही फिलहाल में बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर 1275 में प्री में जगह नहीं बन पाए, जो भी रीज़न रहा हो, अब यहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं फोर्थ सीजीएल को लेकर। तो मैं सजेस्ट यही करूँगा, फोर्थ सीजीएल की वैकेंसीज बहुत कम समय में पूरी की जाएगी। जो थर्ड सीजीएल में लंबा समय लग गए थे, वैसा समय यहाँ पर फोर्थ सीजीएल में नहीं लगने जा रहे। इसकी एग्जाम डेट को लेकर भी कुछ जानकारी निकल कर आ रहे हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो यहाँ पर पिछली बार आप सभी लोगों ने देखा था कि बिहार एसएससी ने पुराने रोस्टर को वापस कर दिए थे, विज्ञापन के नंबर वापस किए थे जो 1 दिसंबर के अपडेट थे। दिसंबर 1 जनवरी के लेटर, 1 या 2 जनवरी की डेट के लेटर निकल कर आए थे, जहां पर वापस कर दिए गए थे सारे वैकेंसीज को जीएडी के पास, सामान्य प्रशासन विभाग के पास, क्योंकि सामान्य प्रशासन विभाग ही सारे विभागों से डेटा कलेक्ट करती है कि आपके पास कितनी वैकेंट पोस्ट है, और सामान्य प्रशासन ही तय करती है कि हमें इन वैकेंसीज के से कितनी वैकेंसीज हमें रिक्रूटमेंट के तौर पर निकालनी है। ठीक है, और ये नंबर सामान्य प्रशासन विभाग के ऊपर ही निर्भर करता है कि जो भी वैकेंसीज वैकेंट है उनमें से कितनी पोस्ट अभी के लिए फुलफिल करने हैं। तो यहाँ पर सामान्य प्रशासन विभाग ये इसको लेकर ये एक लेटर जारी किए गए थे जो जनवरी के महीने है, 22 जनवरी के करीब, 22 और 23 जनवरी के दो मीटिंग रखे गए थे रोस्टर क्लियरेंस को लेकर। अब ये काम पूरे हो गए, रोस्टर क्लियरेंस का काम पूरी हो, पूरे हो गए और नंबर वैकेंसीज के जो नंबर निकल कर आ रहे हैं, approx exact data official advertisement में हमें पता चलेगा, पर यहाँ पर जो भी बात करेंगे अप्रॉक्स डेटा जो निकल कर आ रहे हैं, 2500 से थोड़े से कम या 2500 के करीब आपको बिहार एसएससी 4th CGL में वैकेंसी रहने जा रहे हैं। तो जो पहले उम्मीद है कि 1900 से लेकर 1800 के बीच में, अब ये नंबर बढ़ गए, अब यहाँ पर ये 2500 के करीब वैकेंसीज रहने जा रहे हैं। क्या है आगे चलकर ऑफिशियल कंफर्मेशन होगा कितने नंबर में क्या रहेंगे। जो सामान जो सबसे ज़्यादा लोग इंतजार करते हैं एएसओ पोस्ट को लेकर, तो एएसओ का पोस्ट इस बार ज़्यादा नहीं रहेंगे, 800 के करीब यहाँ पर एएसओ के पोस्ट रहने जा रहे हैं और भी बहुत सारे पोस्ट जो कुल मिलाकर 2500 के करीब वैकेंसीज bihar SSC 4TH CGL में आने जा रहे हैं। जिसके नोटिफिकेशन की बात करें, सब कुछ ठीक रहा तो इस महीने के थर्ड वीक तक, फरवरी के थर्ड वीक तक आपको एडवर्टाइजमेंट ऑफिशियल Website के ऊपर बिहार एसएससी सीजीएल के, बिहार एसएससी के ऑफिशियल Website के ऊपर फोर्थ सीजीएल के विज्ञापन आने की संभावना मैक्सिमम है, क्योंकि हाल फिलहाल में आपने खुद देखा होगा कि बिहार टीचर रिक्रूटमेंट जो, आ, 3.0 3.0 जो लेने थे अगस्त के महीने में, अब यहाँ पर जल्दबाजी में इसे भी अभी के अभी फुलफिल किए गए और ये जेडी भी जो भी वैकेंसी रोस्टर क्लियर थे ये क्लियर करके बिहार एसएससी के पास भेज दिए गए और बिहार एसएससी मुश्किल से दो से तीन वीक इनके पास लग जाते हैं प्रिपरेशन करने में वैकेंसी लाने को लेकर। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप उम्मीद करें थर्ड वीक में ही, थर्ड वीक या ज़्यादा से ज़्यादा फोर्थ वीक में फरवरी आखिर तक आपका बिहार एसएससी 4TH CGL के विज्ञापन आ जाएंगे। और बिहार एसएससी भी ये चीज़ इनको भी अवेयर होंगे ये लोग कि भैया चुनाव आचार संहिता लागू होने जा रहे हैं, उससे पहले एडवर्टाइजमेंट ला दें या शॉर्ट नोटिस भी ला दिए जाते हैं। जो उम्मीद है कि इस बार बिहार एसएससी 4TH CGL के शॉर्ट नोटिस ही कुछ ही दिन में हमें आ जाए और डिटेल में एडवर्टाइजमेंट हमें आगे चलकर मिले, क्योंकि यहाँ पर बिहार एसएससी को प्रिपरेशन करने में एडवर्टाइजमेंट को निकालने से पहले फॉर्म कैसे अप्लाई होंगे, इसके डेटा सेंटर वगैरह सब कुछ प्रिपरेशन करने में कम से कम दो से तीन वीक लग जाते हैं। तो शॉर्ट नोटिस भी प्रोबेबिलिटी हाई है कि इस बार शॉर्ट नोटिस दिया जाए। दोनों में से क्या होते हैं आगे चलकर कंफर्म होंगे। बिहार एसएससी अपने प्रिपरेशन फॉर्म अप्लाई को लेकर जल्दी कर लेती है तो देन हमें डिटेल में एडवर्टाइजमेंट भी मिल सकते हैं फोर्थ सीजीएल को लेकर। क्या होता है आगे चलकर हमें कंफर्मेशन मिलेगा कि किस तरह से वैकेंसीज आते हैं और एग्जैक्ट डेट की बात करें तो आगे चलकर ये भी कंफर्म होगा। तो ढाई हज़ार के करीब वैकेंसीज है। अब बात करें एग्जाम डेट को लेकर, जो एग्जाम डेट के इससे पहले जो जानकारी निकल कर आ रहे थे कुछ दिन पहले की बात है, जहां पर यह जानकारी निकल कर आ रही थी कि बिहार एसएससी को आगे वैकेंसीज यहां पर अभी के लिए शॉर्ट नोटिस दे दिए जाए और क्या होते हैं कंफर्मेशन आगे चलकर पता चलेगा। ये भी जानकारी निकल कर आ रही थी कि शॉर्ट नोटिस अब भी के लिए दे दिया जाए और अप्रैल में डिटेल एडवर्टाइजमेंट जारी किया जाए, क्योंकि बिहार एसएससी के पास इतने कम समय में एडवर्टाइजमेंट लाने में थोड़ा सा समय लग जाता है। आप सभी लोगों ने दरोगा के भी देखा होगा और बिहार एसएससी की सीजीएल की विज्ञापन देखे, पुराने वाला विज्ञापन बहुत पहले एडवर्टाइजमेंट आए थे, फिर फॉर्म अप्लाई लगभग लगभग बीस दिन या अठारह दिन के बाद फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हुए थे। तो वहां पर भी आप खुद ने देखा था कि वहां पर भी आयोग को समय लग गया था। तो डिटेल एडवर्टाइजमेंट तैयार करने में आयोग को समय नहीं लगते, पर मेन समय लगते हैं फॉर्म के अप्लाई करने को लेकर, इनके फ्रेमवर्क तैयार करने में, इनके लिए डेटा सेंटर कंप्लीट बनाने में, क्योंकि इस बार से बिहार एसएससी 4TH CGL में भी सारे कैंडिडेट से डॉक्यूमेंट भी कलेक्ट किए जाएंगे, तो और ज़्यादा बड़ा डेटा सेंटर चाहिए इनको, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा डेटा आएंगे। सभी कैंडिडेट कितने लोग, लगभग पिछली बार नौ लाख के करीब लोगों ने अप्लाई किया था, इस बार दस से ज़्यादा ही लोग, दस लाख से ज़्यादा ही लोग अप्लाई करेंगे फॉर्म, तो नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत बड़े नंबर में रहते हैं। तो यहाँ पर इनको तैयारी में तो ऐसा ही जानकारी निकल कर आ रहे थे कि अप्रैल के महीने में एडवर्टाइजमेंट आएंगे, पूरा डिटेल एडवर्टाइजमेंट। अभी के लिए फरवरी के महीने में शॉर्ट नोटिस आ सकते हैं। इसीलिए मैंने कहा कि यहाँ पर दो प्रोबेबिलिटी है, आपको फरवरी में शॉर्ट नोटिस मिल जाए और डिटेल एडवर्टाइजमेंट अप्रैल में मिल जाए, जिससे आचार संहिता का जो नियम है ये भी भंग ना हो और यहाँ पर हमें डिटेल में वैकेंसीज भी मिल जाए। तो क्या होते हैं आगे चलकर कंफर्मेशन होंगे। अब इसी समय एक और जानकारी निकल कर आ रहे थे कि जून के महीने में या जुलाई के महीने में एग्जाम लिए जाएंगे, यानी आपका इंटर लेवल का एग्जाम होगा उससे ठीक पहले, ज़्यादातर उम्मीद यही है कि बिहार एसएससी इंटर लेवल के एग्जाम से ठीक पहले आपका फोर्थ सीजीएल का एग्जाम हो, फिर उसके बाद इंटर लेवल का एग्जाम हो। तो ये चीज़ें चल रहे थे।
इसके तैयारी को लेकर कि जून या जुलाई के महीने में एग्जाम को एग्जाम को लेकर प्लानिंग है, क्या होते हैं इसको लेकर आगे ही कंफर्मेशन मिलेंगे तो जून और जुलाई 2024 को। तो यहाँ पर प्रिपरेशन को लेकर भी सजेस्ट मैं यही करूंगा, जितना कम से कम समय मान के चलो, क्योंकि जून या जुलाई में प्रोबेबिलिटी हाई ही रहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जुलाई के महीने में ही फोर्थ सीजल के आपका एग्जाम भी संभावित है और जो डिटेल एडवर्टाइजमेंट में आपको मेंशन भी रहेंगे कि जुलाई के बहुत जल्द हम इस भर्ती प्रक्रिया, जैसे दरोगा आयोग को आप देखते हो कि ये भर्ती प्रक्रिया हम छः मंथ के अंदर पूरे कर लेंगे, तो इस तरह से प्रिपरेशन आप पहले से तैयार रहें, तो ये चीज़ें दरोगा आयोग करते हैं। तो कुछ ऐसा ही यहाँ पर भी हमें बिहार एसएससी के द्वारा देखने को मिलेंगे, यहाँ पर ज़्यादा खींचा नहीं जाएगा लंबा समय। तो ये चीज़ें चल रहे थे bihar SSC 4TH CGL को लेकर। अब हमें इंतजार करने पड़ेंगे फोर्थ सीजीएल विज्ञापन को लेकर या शॉर्ट नोटिस को लेकर, जो भी है आगे चलकर हमें कंफर्मेशन अपडेट मिलेंगे कि क्या होते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, और जो भी उम्मीद करता हूं कि फोर्थ सीजीएल को लेकर जिनके बीच में भ्रम था कि आएंगे या नहीं आएंगे, तो उम्मीद करता हूं कि आपके जो डाउट है फोर्थ सीजीएल को लेकर ये डाउट क्लियर हो गए होंगे। अब ज़्यादातर श्योर है फोर्थ सीजीएल के विज्ञापन आ जाए, चाहे शॉर्ट नोटिस ही आए, कुछ भी आए, पर कुछ ना कुछ आपको फोर्थ सीजीएल के एडवर्टाइजमेंट को लेकर जारी जल्दी होंगे या डिटेल एडवर्टाइजमेंट भी आ सकते हैं, क्योंकि इसमें समय नहीं लगता, मेन समय लग जाते हैं इसके फ्रेमवर्क, फॉर्म के अप्लाई के फ्रेमवर्क, डेटा सेंटर, ये सारे में समय लग जाते हैं। तो इसमें क्योंकि बहुत सारा काम हो जाता है, सर्वर को लिंक करना होता है, फॉर्म को एक बार फिर खुद डेमो पर चेक करके लोग चेक करते हैं पहले, तो बहुत लंबा समय जाता है, तो वहाँ पर आपको फॉर्म अप्लाई के लिए समय मिल जाएंगे अलग से। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।